हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों आज हम लेकर आ चुके हैं CURAPLEX - FS लिक्विड का यूज। इस CURAPLEX - FS लिक्विड का यूज हम अपने पशु में कब, कहां और किस जगह करते हैं, मैं आज आपको पूरी जानकारी बताने वाला हूं। अगर दोस्तों आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। दोस्तों सबसे पहले हम इसका यूज कहाँ करेंगे, एनिमल फीड सप्लीमेंट वेटनरी आपको दिखाई दे रहा होगा जो 200 एम एल में मिला गया है। इसमें क्या-क्या होता है आप पूरी जानकारी इस पर देख सकते हो। तो हम आते हैं मेन पॉइंट पे। सबसे पहले कहाँ पर, जहाँ पर आपकी पशु होती है कमज़ोर हो जाती हैं। आपने देखा होगा आपकी पशु दिन पर दिन कमज़ोर होता जाता है। आप बहुत ज़्यादा खिलाती हो पिलाते हो फिर भी आपकी पशु कमज़ोर हो जाती है, तो वहाँ पे आप इसका यूज करा सकते हैं CURAPLEX - FS लिक्विड का। उसके साथ साथ जहाँ पे आपकी पशु गर्मियों में हीट स्ट्रोक में आ जाती हैं। हीट स्ट्रोक का मतलब होता है गर्मी सह नहीं पाती हैं, बहुत ही तेज़ी तेज़ी से हाँफती हैं, उनके नाक और मुंह से पानी गिरता है, तो उस कंडीशन में भी आप इसका यूज करवा सकते हो CURAPLEX - FS लिक्विड का। उसके साथ साथ जहां पर आपकी पशु चारा पानी खाना पीना बंद कर देती है, यानी भूख लगने की प्रक्रिया नहीं होती है, भूख लगने की प्रक्रिया कम हो जाती है, पशु सही से जुगाली नहीं करती है या फिर चारा बहुत ही ज़्यादा कम खाती हैं। सभी कंडीशन में जहाँ पे चारा कम खाए, जहाँ पे हाँफती हो, मुंह से लार गिरता हो, नाक से पानी आता हो, सभी जगहों पे आप इसका यूज करवा सकते हो जहाँ पे आपको ऐसी समस्या देखने को मिले CURAPLEX. उसके साथ साथ और कहाँ कहाँ पर, जहाँ पर आप अपने पशुओं को हेल्दी और स्वस्थ रखना चाहते हो, यानी कभी-कभी आपने यह भी देखा होगा कि आपकी पशु बार-बार बीमार हो जाती हैं, हेल्दी नहीं रहती हैं, तो उसमें होता क्या है कि दोस्तों आप अपने पशु का ट्रीटमेंट कराते हो, आपके पशु को फीवर है, मेस्टाइटिस है, ट्रीटमेंट कराते हो, ट्रीटमेंट से सो तो सही हो जाता है, लेकिन वह अपने पूरी साइकिलिंग पर नहीं आता है, तो वहाँ भी इसका यूज आप करवा सकते हो पूरी तरह से मेंटेनेंस करने में, पूरी तरह से पहले के जैसा बनाने में।
उसके साथ साथ और कहाँ कहाँ पे इसका यूज कराना है, जहाँ पे पशु की इम्यूनिटी पावर कमज़ोर होती है। अगर आपकी पशु की इम्यूनिटी पावर कमज़ोर होगी तो आपकी पशु बार बार बीमार होगी। आपने देखा होगा जब भी आपके पशु का इम्यूनिटी पावर कम होगा आपकी पशु बार बार बीमार होगी। तो उन कंडीशन में भी आप इसका यूज करिएगा जहाँ पे आपकी पशु बार बार बीमार होती है और बीमारी में दूध एकदम से गायब हो जाता है, दूध की मात्रा एकदम से डाउन हो जाती है, तो उन जगहों पे भी इसका यूज आप कर सकते हो अपने पशु में। तो अब हम बात करते हैं इसे हम पशु को कैसे देंगे। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने पशु को देना है तीस तीस से पचास एम एल, यानी थर्टी एम एल से लेकर फिफ्टी एम एल तक आप इसे दे सकते हो। गाय भैंस की हम बात कर रहे हैं। और भेड़ बकरियों में आप दस से बीस एम एल दे सकते हो। तो आपको दो बार दिन में आप इसे दे सकते हो, सुबह और शाम आप देंगे, बहुत ही अच्छा, बहुत ही शानदार रिजल्ट मिलेगा। इसके एम आर पी मात्र आप दो सौ रुपये है। वीडियो कैसा लगा तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।